Hello friends, मेरा नाम जगविंदर है, चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम अपने Windows 8 में account password कैसे set या change कर सकते हैं तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम अपने account को secure करने के लिए उसके उपर password set करते हैं लेकिन अगर किसी कारण से आपने installation के दौरान password set नहीं किया है या आपका password आप change करना चाहते हैं तो आप ऐसा कैसे करेंगे इसे सीखते हैं इस वीडियो में तो इस activity को perform करने के लिए चलिए चलते हैं अपने Windows 8 computer के उपर तो देखिए मैं उस computer के उपर आगया जिसके उपर हमने Windows 8 को install किया हुआ है अब यहाँ पे मैं charms को activate करता हूँ और यहाँ से settings पे जाता हूँ और settings में जाने के बाद यहाँ पे देखिए option है change PC settings इसको click करता हूँ PC settings में second option है users की इसको click करता हूँ तो देखिए यहाँ पे मेरे पास कुछ account से related settings आ गई है जिन में से एक option है change your password अगर आपने already password अपने account पे set किया हुआ है तो यहाँ पे option आ रही है change your password तो हम इसे click करते हैं आप से आपका current password पूछा जा रहा है आप अपना current password जिससे आप login हुए है वो यहाँ पे enter करें यह security feature है इसलिए ताकि कोई और user जो आपके computer पे अगर बैठा है आपसे पूछ के या बिना पूछे वो आपका password change ना कर पाए तो current password को enter करने के बाद next प्लिक करते हैं और अब हम एक निया password set कर देते हैं उस password को re-enter करते हैं और इसकी एक hint यहाँ पे enter कर देते हैं ताकि in case आप password भूल जाएं तो आप इस hint को देखके password को याद कर सकें इसके बाद हम next बिटन को क्लिक करते हैं आप से कहा जा रहा है कि एकली बार जब भी आप login करें तो आप अपना निया password यूज करें इसके बाद finish बिटन को क्लिक करते हैं हमारा password चेंज किया जा रहा है एक बार हम windows को lock करके देखते हैं तो इसके लिए मैं start button को click करता हूँ और start plus L key को press कर सकता हूँ या फिर यहाँ से account को lock कर सकता हूँ तो enter key को press करता हूँ तो देखिए मैं दुबारा से login कर गया हूँ तो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम अपने windows 8 के उपर account password को कैसे set या change कर सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही thanks for listening